नमस्कार MP news cast में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ आशी तिवारी। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिए हमारी न्यूज़ के।
गंज बासौदा अस्सी के दशक में अयोध्या में कार सेवा के दौरान रामजानकी रथ यात्रा निकाली जा रही थी। विधर्मियों ने चुनौती दी कि यदि रथ यात्रा निकाली गई तो परिणाम घातक होंगे। संतों के आह्वान पर हिंदू युवाओं ने चुनौती स्वीकार की और उस राम जानकी यात्रा को संरक्षण प्रदान कर सफलतापूर्वक संपन्न कराया। इस प्रकार उन युवाओं की टोली से बजरंग दल का प्रकटीकरण हुआ। बजरंग दल ने हर अवसर पर यह बात सिद्ध की है, जहाँ चुनौती है वहाँ बजरंग दल है। चाहे वह बाबा बढ़ा अमरनाथ यात्रा रोकने की बात हो, जम्मू में श्राइन बोर्ड से जमीन लेने की बात हो अथवा उन्नीस सौ बानवे में ढांचा गिराने का अवसर हो, हर मोर्च पर बजरंग दल ने स्वयं को सिद्ध किया है। इसी प्रकार से हिंदू युवाओं में शौर्य का जन जागरण है। बजरंग दल शौर्य यात्रा, यह बात बजरंग दल की शौर्य यात्रा कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि एवं मुख्य वक्ता विहिप केंद्रीय सह मंत्री राजेश तिवारी ने कही। वे रविवार को रघुवर गार्डन में बजरंग दल द्वारा आयोजित शौर्य यात्रा के कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि बलिदानी सप्ताह चल रहा है। 21 27 दिसंबर सन 1704 में गुरु गोविंद सिंह जी का पूरा परिवार धर्म की रक्षा के लिए बलिदान हो गया था। उनकी मां, उनकी पत्नी और चारों पुत्र हिंदुत्व पर न्यौछावर हो गए। अपने इन पूर्वजों के बलिदानों के कारण आज हम हिंदू हैं, उनके बलिदानों को भुलाया नहीं जा सकता। वक्तव्य से पूर्व मंचस्थ अतिथियों ने भगवान राम एवं भारत माता के चित्र पर माल्यार्पण कर दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का विधि सम्मत शुभारंभ किया। तत्पश्चात बजरंग दल की प्रार्थना होकर रघुवर गार्डन से शौर्य यात्रा प्रारंभ हुई, जो कि विश्वकर्मा मंदिर, बरेठ रोड, जय स्तंभ चौक से होकर स्टेशन रोड, मराठा वाली गली, मिल रोड, त्योदा रोड, पुनः जय स्तंभ चौक से शहर की ओर पारासरी, हनुमान चौक, सावरकर चौक, सदर बाजार, गांधी चौक से सिरोज चौराहा स्थित होटल बाराही पैलेस पर समापन हुई। इस शौर्य यात्रा में कार्यकर्ता बजरंग दल की पूर्ण गणवेश में एवं हाथ में दंड लेकर राष्ट्रभक्ति गीत गाते हुए अनुशासनात्मक ढंग से चल रहे थे। यात्रा में बड़ी संख्या में कार्यकर्ता शामिल हुए। इस दौरान मंच पर प्रांत सामाजिक समरसता प्रमुख सुनील यादव, प्रांत सह गौरक्षा प्रमुख नीलेश अग्रवाल, विभाग सह संयोजक सचिन यादव, जिला अध्यक्ष संदीप नेमा, जिला संयोजक जगदीश शाक्य, सत्यम दुबे, जिला प्रचार प्रसार प्रमुख उपस्थित थे। कार्यक्रम का संचालन जिला मंत्री अभिषेक शर्मा गुरुजी ने किया। विदिशा जिला ब्यूरो मुकेश चतुर्वेदी।